आखेर क्यों एलन मस्क के आते ही ट्विटर में इतनी सारी फाइरिंग स्टार्ट हो गई है ट्विटर वेरिफाइड अकाउंट्स के 8 डॉलर चार्ज करने के पिछे की वज़ा क्या है सबसे पहली बात एलन मस्क इतने इंट्रेइट क्यों थे ट्विटर को खरीदने के लिए एलन मस्क के ट्विटर खरीदने की असली वज़ा छुपी हुए है उनकी कंपणी की हिस्ट्री में वो अपने 1 ही ट्वेट से सारे 11 करोर दोगों के बीच अपनी कमपणी की मारकिटिंग कर सकते दे त task यही वज़ा है कि ट्वेटर खरीदने का interest उनके माइन में आया Elon Musk के आते ही, इतनी सारे लोगों की firing निकाल दिया Twitter accounts के verification के लिए $8 का rule आ गया Facebook और Instagram के comparatively Twitter के user base बहुत ही कम है और कम user base होने की वज़े से बागी social networking sites के comparison में Twitter के shares के price भी बहुत कम है Twitter के 2021 के quarterly report को अगर देखा जाये तो Twitter already $344 million के loss पे चल रही थी जिसे देखके Elon Musk ने एक समय के लिए Twitter खरीदने का decision छोड़ दिया था Twitter को खरीदने के लिए Elon Musk को $13 billion का loan लेना पड़ा जिसका annual interest almost $1 billion पड़ रहा है Twitter of verified accounts से monthly $8 यानि $656 रुपय इंडिया में चार्ज करने वाली है इसके पिछे की एक वज़ा Twitter को spam free बनाना fake और bot accounts को filter करके और दूसरी वज़ा Twitter के loss को recover करना Elon Musk ने Twitter को buy करने से पहले ही अनौन्स कर दिया था कि वो 75% of employees को fire करेंगे Elon Musk की company Tesla में workforce का already 10% firing हो चुका है सेम उन्होंने Twitter का loss recover करने के लिए Twitter पे आते ही बहुत सारे employees को fire कर दिया और इसमें fun fact ये भी है कि अब वो कुछ important employees को वापस बुला रहे हैं Employees को fire करने की race में भी बाकी companies पीछे नहीं है Facebook ने 12,000 और Amazon, Google, Byjus ने भी अपने बहुत सारे employees को company से बाहर निकाला Elon Musk आने वाले समय पे ऐसे बहुत सारे नए rules लाने वाले हैं ऐसे में आपके क्या thoughts हैं Elon Musk और Twitter को लेकर हमारी comment section में जरूर बताएं ऐसे ही interesting videos के लिए हमारे Matt channel को subscribe करें इस video को like करें और share करते रहें